वकील साहब डबुआ कॉलोनी थाना क्षेत्र में नवादा कॉलोनी में तेरह वर्षीय बच्ची के साथ रेप की वारदात का मामला सामने आया है। आप इस मामले में लीगल कंसल्टेंट हैं तो बताइए थोड़ा इस मामले के बारे में क्या कार्रवाई होने वाली है आपकी तरफ से।
आज पुलिस ने लड़की को पेश किया पूर्वा मेहरा जी की कोर्ट में और एक के बयान दर्ज कराए।
अच्छा। अच्छा। हम्म।
उसके बाद सीडब्ल्यूसी के बयान दर्ज हुए और इसमें अभी गिरफ्तारी होनी बकाया है और इस तरह की घटना समाज के लिए बहुत शर्मसार की घटना है।
अच्छा। हाँ। कितने आरोपी हैं इस मामले में?
इसमें एक आरोपी की जो शनाख्त है वो लड़की द्वारा की गई है, बाकी तीन अज्ञात हैं।
अच्छा। अच्छा।
पड़ताल है वो चल रही है।
तो क्या क्या धाराएं लगी हैं आरोपियों के खिलाफ?
इसमें जो एफआईआर है, एफआईआर नंबर अट्ठानवे है 2018, आईपीसी के तीन सौ तिरसठ, चार सौ पचास और पाँच सौ छह और पॉक्सो एक्ट की धारा छह के तहत मुकदमा दर्ज हुआ है।
अच्छा। हम्म। अच्छा। मेडिकल हो गया?
हाँ, मेडिकल हो गया है, पॉजिटिव है, वो भी कॉन्फिडेंशियल है, पुलिस के पास है।
पॉजिटिव रिपोर्ट है या? अच्छा अच्छा, पुलिस के पास ही होगी अब। अच्छा, आगे क्या कार्रवाई होगी आपकी तरफ से?
इसमें जो पुलिस मुलजिम को गिरफ्तार करती है, हम उनकी बेल अपोज करेंगे और अगर वो हाई कोर्ट जाएंगे तो हाई कोर्ट में भी उनकी बेल अपोज करेंगे और उनको सख्त से सख्त सजा दिलवाएंगे जो भी इन धाराओं में बनती है।
हाँ। अच्छा। अच्छा। यह कहा जा रहा है कि आरोपी काफी दबंग हैं। उन्होंने डरा धमका कर दो बार गैंग रेप की वारदात को अंजाम दिया, एक ग्यारह तारीख को और कल रात में। तो क्या आप दबंगों से लड़ पाएंगे?
बिल्कुल जी, हम वकील हैं और वकील किसी भी दबंग से नहीं डरते हैं, ना किसी पुलिस ऑफिसर के आगे झुकते हैं।
हम्म, अच्छा।
हम उस लड़की के साथ हर तरीके से तैयार हैं और उसको न्याय जरूर दिलाएंगे।
हम्म।
अभी अपडेट नहीं हुई है, अभी तो हमने जो फाइल पर हल्का सा ही लिखा है।
का नहीं होता ना। हम्म।